नमस्कार, आज हम बात करेंगे झारखंड के वाटरमैन यानी जल पुरुष के बारे में। इनका नाम है simon oraon. इन्हें दो हज़ार सोलह में पद्मश्री से भी नवाजा जा चुका है। तो आइए जानते हैं सिमन क्यों औरों से अलग हैं और पद्मश्री के बाद इनका जीवन किस प्रकार बीत रहा है। simon oraon, जैसा कि सिमन बताते हैं, जब उनकी उम्र करीबन तेरह वर्ष होगी उस वक्त बारिश के कारण सैकड़ों एकड़ ज़मीन पानी में डूबे रहते थे और बारिश के ख़त्म होते ही सुखाड़ हो जाता था और इसलिए वहाँ खेती कर पाना बड़ा मुश्किल होता था और लोग वहाँ से पलायन करने लगे थे। पंद्रह साल की उम्र में सिमन ने लोगों को जोड़ना शुरू किया और अपने ग्रामीणों की मदद से उन्होंने तीन डैम, पांच तालाब और दस कुएं बनाए और इसके कारण जहां खेती नहीं हो पाती थी वहां आज तीन तीन फसलें हो पा रही।
तो पैंतालीस फीट बांध बांधे और साढ़े पाँच हज़ार फीट नहर भी खोदे। इकसठ ने शुरू किए और सत्तर ने निमराए और दो बार टूटा, हिम्मत नहीं हारे और उसको फिर बना के अभी जहाँ आठ बजे पानी आता था तो चार बजे खोजने से नहीं मिलता था। चार गो चौरा ने, उस चौरा ने अभी कार्तिक से कर से कर चैत बैसाख तक हम सब बिना मशीन का पानी देते हैं और खेती करवाते हैं।
इसके लिए सिमन ने अपना पूरा जीवन कुर्बान कर दिया। साथ ही साथ इक्यावन गांव में ये प्राकृतिक वनस्पति बचाने का काम भी कर रहे हैं और इन्हीं सब कारणों से इन्हें झारखंड का जल पुरुष कहा जाता है। इन्हें राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी द्वारा दो हज़ार सोलह में पद्मश्री से भी नवाजा गया है। मगर अब उनका जीवन बहुत ही गरीबी में बीत रहा है। सत्तासी साल की उम्र होने के बावजूद भी वृद्धा पेंशन नहीं मिल पा रही है। एशिया नेट न्यूज़ के मुताबिक गरीबी के कारण पेट पालने के लिए उनकी बेटी को दूसरों के घरों में झाड़ू पोछे का काम भी करना पड़ता है। एंजेला जो उनकी पोती हैं, उन्होंने बी ए तक की पढ़ाई की है, परंतु उनके पास बी एड करने के लिए पैसे ही नहीं हैं। न्यूज़ लॉन्ड्री ने जब वहां के विधायक बंधु तिर्की से बात की तो उन्होंने बी जे पी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि इनकी हालत पिछली सरकार के कारण ऐसी हुई है। हमने श्री हेमंत सोरेन से ये मांग की है कि वो इस पर ध्यान दें। साथ ही उन्होंने पचास हजार रुपये भी देने की घोषणा की ताकि उनकी पोती बी एड की पढ़ाई कर सके।
वहीं सी यू जे यानी सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ झारखंड ने एक लाख ग्यारह हज़ार रुपये का सहयोग किया और डेली पियोनीर के मुताबिक यूनाइटेड बैंक ऑफिसर्स एसोसिएशन ने तकरीबन दस लाख का एक पक्का मकान देने की बात कही। अगर आप चाहते हैं लोग Simon Oraon के बारे में जानें तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और आप हमें इंस्टा और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।